दोस्तों edigitalglobe चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएँ सब्सक्राइब का बटन और घंटी का बटन ज़रूर दबाएँ।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आपके अपने YouTube channel में। आज इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ संविदा कर्मियों के लिए एक बहुत बड़े अपडेट को लेकर। 25 फरवरी 2024 से सभी मांगे होंगी पूरी, तुरंत जान लो, फिर मत कहना आपने बताया नहीं। संयुक्त राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश ने लिया आंदोलन का निर्णय, 10 दिनों में 10,000 पत्र। जी हां दोस्तों, जिस तरीके से स्वयं सहायता समूह के bcsakhi बहनों ने सरकार से इको गार्डन पार्क लखनऊ में अपनी मांग को मंगवाया, यानी कि आश्वासन तक ले लिया, उसी तरीके से अब संविदा कर्मचारी भी 2024 को लेके काफ़ी कुछ करने जा रहे हैं। तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए, यकीनन आपको बहुत कुछ सीखने और जानने को मिलेगा। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। केंद्र सरकार से प्रतिवर्ष मिल रहे तीन प्रतिशत अतिरिक्त बजट से अन्य राज्यों की भांति संविदा कर्मियों के वेतन की विसंगति दूर न किए जाने को लेकर संयुक्त राष्ट्र स्वास्थ्य मिशन कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश ने आंदोलन का निर्णय लिया है, जिसकी शुरुआत मुख्यमंत्री को डाक के माध्यम से पूरे प्रदेश से दस हजार पत्र भेजने से होगी तथा आगे की लड़ाई, जी हां दोस्तों, तथा आगे की लड़ाई के लिए आगामी 25 फरवरी को प्रदेश स्तरीय बैठक में रणनीति तय की जाएगी। यह जानकारी देते हुए संघ के महामंत्री योगेश उपाध्याय ने बताया कि वर्ष 2016 से प्रत्येक भारत वर्ष प्रत्येक वर्ष भारत सरकार द्वारा तीन प्रतिशत अतिरिक्त बजट राज्यों को वेतन विसंगति दूर करने के लिए दिया जा रहा है। अगर मैं आपको बताऊं तो हरियाणा, मध्य प्रदेश और तमाम राज्यों में भी इस तरीके का कई सारी चीज़ों करने का प्रावधान कर दिया गया है। लेकिन बिहार सरकार ने वेतन नीति का निर्धारण कर संविदाकर्मियों के वेतन विसंगति दूर की है। लेकिन उत्तर प्रदेश में विभागीय अधिकारियों की लापरवाही और प्रदेश सरकार के ध्यान न देने के कारण आठ वर्ष पूरा होने के बाद भी इस बजट का उपयोग संविदाकर्मियों को कोई लाभ नहीं दिया गया है। यानी कि उत्तर प्रदेश का जो बजट आया उसमें अगर मैं बताऊं तो किस तरीके से संविदा कर्मचारियों को कोई लाभ नहीं दिया गया है। यानी कि जैसा कि हर एक राज्यों में तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी किए जाने की उम्मीदें रहती हैं, लेकिन क्या उत्तर प्रदेश में बढ़ोतरी नहीं हुई या गलतीवश छूट गई है। आइए मैं आपको आगे विस्तार से बताता हूं। इससे व्यथित होकर बीते चार फरवरी को ऑनलाइन हुई प्रदेश स्तरीय बैठक में निर्णय लिया गया है कि अपने अधिकारों को लेकर आगामी बारह फरवरी से बाईस फरवरी तक पूरे प्रदेश से लगभग दस हजार पत्र डाक के माध्यम से मुख्यमंत्री को भेजे जाएंगे। उन्होंने बताया कि इस पत्र को एक्स यानी कि ट्विटर पर भी हैशटैग लगाकर साझा किया जाएगा, यानी कि हैशटैग लगाकर ट्वीट किया जाएगा। उन्होंने कहा कि बैठक में कर्मचारियों का आह्वान किया गया है कि आगामी 25 फरवरी को प्रदेश की बैठक में निर्णय लेकर आगे की लड़ाई अपने अधिकारियों के लिए तब तक जारी रखेंगे जब तक हमें अधिकार नहीं मिल जाता है। इस बैठक में राष्ट्रीय उप महामंत्री संजय यादव, जनपद मंडल पदाधिकारियों के साथ प्रदेश स्तर के प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर अनिल गुप्ता, प्रदेश संयोजक समेत सभी पदाधिकारी भी मौजूद रहे। जी हाँ दोस्तों, इन सभी चीज़ों को अगर देखा जाए तो आने वाले समय में अगर संविदा कर्मियों की बात की जाए तो बजट में भी बढ़ाए जाने का प्रावधान है कि हर बजट में आपको तीन परसेंट बढ़ोतरी की जाएगी। इससे बढ़ोतरी से संविदा कर्मियों के विसंगति के मानदेय को बढ़ाया जा सकता है। अगर मैं आपको बताऊं तो किस तरीके से सरकार यानी कि संयुक्त राष्ट्र राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन कर्मचारी संघ उत्तर प्रदेश ने आंदोलन का निर्णय लिया था, लेकिन जैसा कि सरकार के द्वारा ई एस एम ए लागू हो जाने के बाद आप यानी कि सरकार अब आने वाले समय में सरकार के खिलाफ आप कोई भी हड़ताल नहीं कर सकते हैं। इसलिए अब उत्तर प्रदेश राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन कर्मचारी संघ ने दस हज़ार पत्र मुख्यमंत्री आवास पर भेजने का निर्णय लिया है और आने वाले समय में इन सभी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए सरकार यही जानने की कोशिश करेगी कि जिस तरीके से हरियाणा, मध्य प्रदेश और तमाम राज्यों में तीन प्रतिशत, जी हाँ दोस्तों, तीन प्रतिशत की वेतन वृद्धि, तीन प्रतिशत अतिरिक्त बजट जारी किया गया है। अन्य राज्यों की भांति भी संविदा कर्मियों के वेतन की विसंगति दूर न किए जाने को लेकर संयुक्त राष्ट्र राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन कर्मचारी संघ ऐसा काम करने जा रहा है। निवेदन करता हूँ, अगर जानकारी अच्छी लगी, अगर आप एक संविदा कर्मी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि मैं अपने चैनल पर नए तरीके के वीडियो लेकर आता रहता हूँ। वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करेंगे। धन्यवाद दोस्तों।
नमस्कार दोस्तों, edigitalglobe चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए दबाएँ सब्सक्राइब का बटन और घंटी जरूर दबाएँ।